नमस्कार दोस्तों, भूपेंद्र सिंह आप सभी का फिर से Exam GURU में स्वागत करता हूं। दोस्तों, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के संदर्भ में हम आपके सामने बहुत बड़ी अपडेट लेकर आए हैं कि UP की शिक्षक भर्ती, नई शिक्षक भर्ती में सीएम योगी ने लगाई मोहर। सत्तानवे हज़ार प्राइमरी जूनियर शिक्षकों की भर्ती UP tet कार्यक्रम इसी माह जारी होगा। और वहीं बात करें UP tet की जीवन जीवन भर मानने के लिए अभी तक कोई विचार नहीं। उन हज़ार शिक्षक भर्ती की खाली सीटों पर नई चयन सूची, नियुक्ति पत्र शीघ्र और छत्तीस हज़ार पाँच सौ नब्बे विद्यालय आवंटन पर शासन का फैसला। और वहीं बात करें आरक्षण पर घमासान और सरकार का फैसला आना बाकी। दोस्तों, इन सभी न्यूज़ की डिस्कस इस वीडियो के माध्यम से आप सभी से करना चाहता हूं। आशा करता हूं कि आप सभी को यह वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। और जो भाई बहन चैनल पर नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और अपने अन्य दोस्तों को भी शेयर करें, क्योंकि जो पल पल की अपडेट होती है वो भी हम आप सभी के सामने अवश्य ही लेकर आते हैं। दोस्तों चलते हैं न्यूज़ की तरफ। दोस्तों आप सबको पता चले कि जो UP की नई शिक्षक भर्ती आनी आनी है उस पर सीएम योगी आदित्यनाथ ने मोहर लगा दी गई है, मतलब उसको वेरीफाई कर दिया है। किस दिन से नई भर्ती शुरू होगी वो आप सबको दिखाते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा देख पा रहे हैं कि शिक्षक की भर्ती सीएम योगी ने लगाई मोहर। उत्तर उत्तर प्रदेश में राजकीय डिग्री कॉलेज और राजकीय इंटर कॉलेजों के लिए शिक्षक भर्ती भी राज्य से शिक्षा चयन बोर्ड आयोग करेगा। गुरुवार को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की अध्यक्षता में हुई बैठक में इस इस बारे पर सहमति बन चुकी है कि प्रस्तावित राज्य शिक्षा चयन चयन आयोग मौजूद उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा चयन आयोग और उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा चयन बोर्ड की जगह लेगा। अभी तक प्रस्तावित आयोग के माध्यम से केवल सहायता प्राप्त डिग्री कॉलेज व सहायता प्राप्त इंटर कॉलेजों में शिक्षकों की भर्ती की जानी थी। राजकीय डिग्री कॉलेज और राजकीय इंटर कॉलेजों में शिक्षकों की भर्तियाँ अभी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग करता आ रहा है। प्रस्तावित आयोग को बेसिक शिक्षा परिषद के स्कूलों में भर्तियों की जिम्मेदारी देने पर विचार चल रहा है। इस तरह की भर्ती, इस तरह की शिक्षक भर्ती में शिक्षकों की जो भी अन्य भर्तियाँ होंगी वो भी इसी आयोग के द्वारा होंगी। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि पहले कुछ वीडियो में बताया गया कि जो नई शिक्षक भर्ती आने वाली हैं या पुरानी शिक्षक भर्ती हैं उसकी तरह से होगी, किंतु ऐसा नहीं होगा कि अब जो नई शिक्षक भर्ती आनी होंगी वो नई शिक्षा चयन बोर्ड के द्वारा ही होंगी, जो कि उसका गठन हो चुका है और उसका कार्य भी अभी चल रहा है। और वहीं बात करें UP टी की, कि UP टी के लिए आवेदन दिसंबर के अंत तक। परीक्षा नियामक प्राधिकार की ओर से उत्तर प्रदेश शिक्षा पात्रता परीक्षा शिक्षा पात्रता परीक्षा 2020 के लिए आवेदन प्रक्रिया इसी महीने के अंत में शुरू हो सकती है। सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकार की ओर से शासन के शासन ने पास UP UPT UPTT के लिए शासन को प्रस्ताव भेज दिया गया है और शासन के पास भेजे गए प्रस्ताव में UP टीईटी के लिए आवेदन प्रक्रिया दिसंबर के अंत तक करानी है। सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी अनिल भूषण चतुर्वेदी ने बताया कि अनुमति मिलने के बाद फरवरी के अंत तक यूपीटी करा ली जाएगी और वहीं एनसीटी की ओर से एक बार टीईटी पास कर लेने के बाद उसे हमेशा के मान्य होने के नियम को लेकर अभी तक कोई भी निर्णय नहीं होने से UP tet पर निर्णय में काफ़ी देरी हो सकती है। और वहीं बात करें नवनियुक्त नियुक्त शिक्षकों को कि 28 नवनियुक्त शिक्षकों को मिले नियुक्ति पद। उनचास शिक्षक भर्ती में अट्ठाईस नवनियुक्त शिक्षकों को शुक्रवार को नियुक्ति पत्र दे दिए गए हैं। कुल तीस अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र जारी होना था, मगर दो अभ्यर्थियों के अभिलेखों में अंतर होने के कारण प्रक्रिया रोक दी गई है। इन अभ्यर्थियों को स्कूल आवंटन के लिए कुछ समय का इंतजार अभी तक इन्हें करना होगा कि उनचास शिक्षक सहायक भर्ती में दो चरण में अट्ठाईस अभ्यर्थियों को शुक्रवार को नियुक्ति पत्र दे दिए गए हैं। जिन अभ्यर्थियों को ऑनलाइन आवेदन और मूल अभिलेख में अंतर पाया गया था, उस पर शिक्षा समिति की बैठक में विचार किया गया। इन अभ्यर्थियों के इस पद पद पर विचार करते हुए नियुक्ति पत्र दे दिए गए हैं। हालाँकि अभी स्कूलों के आवंटन के लिए कुछ दिन और इंतजार करना होगा। शासन ने अभी तक स्कूल आवंटन का आदेश उन्हें नहीं दिया है। और वहीं बात करें उन्नीस शिक्षक भर्ती में अब तीसरी काउंसलिंग की मांग। उन्नीस शिक्षक भर्ती में अभी त्रुटि सुधार के प्रकरणों पर अंतिम निर्णय होना बाकी है। दो चरणों की काउंसलिंग से रिक्त पदों पर अलग चरण की काउंसलिंग की मुहिम शुरू हो गई है। अभ्यर्थियों ने प्रतिनिधित्व के यहाँ गुहार लगाकर तीसरे चरण के लिए ज्ञापन सौंपा है। उनका दावा है कि तीसरे चरण की रिक्त पदों की संख्या पाँच से पाँच हज़ार से अधिक है। चयन के लिए दावा करने वाले अभ्यर्थियों ने रीता रीता बहुगुणा जोशी व प्रदेश के कैबिनेट मंत्री सिद्धार्थ सिंह के आवास पर उनको ज्ञापन सौंपकर शासन को मांग पहुँचाने का आग्रह किया है। और निदेशालय स्थित बेसिक शिक्षा परिषद में उप सचिव अनिल कुमार को भी ज्ञापन देकर जल्द ही काउंसलिंग कराने की इसमें मांग भी। दोस्तों, ये थी न्यूज़ जो हम आपके सामने लेकर आए। प्लीज़ जो भाई चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और अपने अन्य दोस्तों को भी शेयर करें, क्योंकि जो पल पल की अपडेट होती है वो भी हम आप सभी के सामने अवश्य ही लेकर आते हैं। Thank you दोस्त, धन्यवाद आप सभी का। भूपेंद्र सिंह।